यूपी में जो फेल अपने दिखाया, आब ही तो बीजेपी को रिजाइन करना चाहिए था, वो स्टेबल गॉर्मेंट में है, कोई भी दीनो जा सकता है वो सरकार चलने वाली नहीं है, वो सरकार गिरने वाली है, आप लोगोंने मिलकर के यहां मुकाबला किया, बीजेपी को अटा दिया आसमान से जमा जम बारिशोर ही थी, लेकिन न ममताब एनरजी मंच से हटी, ना उनको सुनने आए समर्थक टस से मस हूर ये नजारा है कूलकाता में हुए टीमसी की शहीदी दिवस रैली का, इस रैली में ममताब एनरजी और टीमसी नेताओं के अलावा अखलेश यादव ने भी हिस्सा लिया लोकसभा और विधान सभाव चुनाओं में जीत हासिल करने के बाद बंगाल में ये टीमसी की पहली बड़ी रैली थी, इसलिए मौका और दस्तूर दुरुस्त जानकर मंच से ममताब एनरजी ने अखलेश यादव की तारीफ की, बोली आपने उत्तरप्रदेश में खेला क कर दिया, दिदी किस तारीफ अखलेश गदगद हो गये और हाथ जोड़ दिया, आपने आके हम लोग को बहुत-बहुत हम आपको शुक्रिया अदाय करती हूँ, हम आपको पार्टी को, समाजबादी पार्टी को पहले अभिनांदन करने चाहूंगी, कि यूपी में जो खे होता है, आपको थोड़ा से दिन इंताजार करने पड़ेगा, लेकिन आपका साथ मैं सहमत हूँ, कि दिल में जो गर्मेंट, एजेंसी लगा के, इलेक्शन कमिशान को लगा के, डड़ा के, जो गर्मेंट ले आया, ओस्टेबल गर्मेंट नहीं है, कोई भी दिनो जा सकता ह है, जैसे कभी धूप आता है, बाड़िश होता है, उसका बाद, ऐसे बहुत दिन हो गया ममताव एनरजी ने मंच से न सिर्फ अखलेश यादव की तारीफ की, बलकि मोदी सरकार का भविश्य भी बता डाला ममताव एनरजी बोली जादा वक्त नहीं है केंदर की मोडी सरकार गिरने वाली है दीदी के इसी मंच से अखलेश आदव ने बंगाल की जनता की तारी त्योर उन्होंने भी कह दिया कि ये जो कुछ दिन के लिए सत्ता में आये हैं ये कुछ दिनों के ही महमान है वो लोग गिर करके सत्ता में अपने हाथ में रखना चाते हैं हाला की बंगाल ने आप लोगोंने मिल करके यहां मुकाबला किया बीजे पी को हटा दिया पीछे छोड़ दिया यूपी भी आपके साथ रह करके पीछे छोड़ दिया ये जो सत्ता में कुछ दिन के लिए आए हैं ये कुछ दिन के महमान हैं मैंने लोग समा में भी कहा और आज भी कहता हूँ जो दिल्ली में सरकार में बैठे लोग है वो सरकार चलने वाली नहीं है वो सरकार गिरने वाली है और हम और आप लोग देखेंगे एक दिन के यही सरकार गिरेगी और हमारे आप के लिए खुश्यों के दिन भी आएंगे दरसर पशीम मंगाल में दीदी ने जिस तरह बीजेपी के एजेंडे को नाकामियाब किया है ठीक उसी तरह उत्तरप्रदेश के लोग सभा चुनाओं में सपा ने बीजेपी के विजयरत को रोग कर उनकी आगे की राहें मुश्किल कर दी हैं सपा की 37 सीटों के चलते केंदर की मोधी सरकार बैसाखी के सहारे है इसलिए दीदी और अखलेश दोनों ही केंदर सरकार के गिरने की भविश्चिवानी कर रहें